संद्राव पुलिस ने कही वावनों के चालान काटे संद्राव के सरकल पर संद्राव पुलिस ने नका बंदी कर रॉंग साइट चलने वानों वा वा तीन सवारी बाइक चलने वाले बिना हेलमेट चलने वाले को ऐसा ये सुरेश थानवी अपने टीम के साथ कटे चालान ये पुलिस ने वान चालकों को बिना हेलमेट बिना बेल्ट रॉंग राइस रॉंग साइट नहीं चलने की रायत दी और समझा इसकी बाली के फालना शहर में आज सरस्वती कलेक्शन और कॉस्मेटिक शोरूम का उद्गाडन बड़े हर्शो उलाज से हुआ उद्गाटन कारेकरों में उद्ग व्यापार सेवा समिती के अद्ध्यक शाम सिंग जोदा, अमीत मैता, मुकेश जैन, दीपक बंडारी, मौमद फारूक, महेंदर सिंग आजाद, महेंदर सिंग तीवारी नेहा तीवारी, तनीशा तीवारी, अमन गो स्वामी, प्रिती वो पेन वर अबर फैंसिल विद्याले में कागजात रखने के लिए अलमारी भेट की गई बाली नगर पालीका में प्रशासन सेरो कि संग अभ्यान कैम आज लगाया गया जिसमें लोगों को ज्यादा से ज्यादा पट्टे वित्रित किये गए ग्राम पंचायत प्रताबगड के सरपंच के विकास कारेों को कुछ लोगों ने की सराना तो कुछ लोगों ने की आलोचना पाली जिल्ले की जैतारान उप्खन शेतर ग्राम पंचायर प्रतापगड के वर्तमान सरपंच गुलाप सिंग रावत के विकास कारियों के कुछ ग्रामिनों और महिलाओने की सरहाना तो कुछ युवाओं ने की आलोचना, युवाओं ने कहा कि जनपर्दी नितियों ने जित्ते वोटों की समय मान मनुवार करते हैं, चुनाव जीतने के बाद मैं नहीं उपसर पर गोविन सिंग रावत ने कहीं कि हम युवाओं की तरह मदद बांगर सिमेंट फेक्टरी में एग्निमेंट लगाना ग्रामिण युवाओं को रोजगार दिलाना, विकास कारियों को लेकर कटी बंद हैं, नरेका सहित सरकारी योजनाओं का ग्रामिण और महिलाओं को मिल रहा है, सरकार का हर योजना का लाभ हम जनता की सेवा में खराब उतने ही कर रहे है कोशिश विदायक सूध अर्शन सिंग रावत छाय किसानों के वीज सरकार के उपलिप्दियों के साथ किसानों को उप्रणों के साथ बाट रहे पट्टे पाली और रास्तमन जिल्ला सीमा बीच लसाडिया सिविर में हुए रावत रूबरू प्रशासन गाओं के संग सिविर में बारीकी से विदायक रावत किसानों को और गरीबी के और पूरा फोकस सासन प्रशासन के अधिकारियों के देख रेग में ग्रामिनों को दी शिविर में सेवा पाली जिल्ले में जैतारण उप्खण की और रायपुर उप्खण की दर्जनों ग्राम पंचायत में विवा उस्सव की दूम नेता जन परदीनिती समा से वी वरवदू को दे रहे आशिरवाद पाली जिल्ला देव से नाद्यक्स देव करन गुजर जाजम पर विवा उस्सव की सामगरी सुकून को संभालते और टटोलते नजर आए